इस एक्टिविटी में हम देखने वाले हैं कि किस तरह सुबह और शाम के समय जो sunlight हमारे पास पहुंचती है उसका कलर कुछ कुछ reddish हो जाता है। क्यों ऐसा होता है कि वो वाइट लाइट होती है पर शाम के समय वो हमें कुछ कुछ लाल नज़र आती है? तो यही चेक करने के लिए हम ये आज की एक्टिविटी करने वाले हैं। इसके लिए हमें जिस मटेरियल की ज़रूरत है वो मटेरियल है, हमने दो छोटे-छोटे बीकर लिए हुए हैं जिसमें साफ़ पानी भरा हुआ है। एक हमारे पास dettol है और एक है लाइट। ये ऐसी है जिसमें वाइट लाइट हमें मिलेगी। तो हम पहले इस एक्सपेरिमेंट को साफ़ पानी से करके देखते हैं कि साफ़ पानी में हमें किस तरह की लाइट नज़र आती है। हम वाइट लाइट जलाएंगे और हम देखते हैं कि बीकर के पानी में से वाइट लाइट निकली और सामने भी वाइट ही पहुंची। दूसरे बीकर में चेक करते हैं, यहाँ पर भी पानी है। हम देखते हैं कि बीकर के पानी में से वाइट लाइट निकली और वो वाइट लाइट ही पहुंची। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं, जिस तरह से दिन में मौसम साफ होता है तो हमें सूरज सफ़ेद ही दिखाई देता है, क्योंकि किसी तरह की कोई प्रॉब्लम बीच एटमॉस्फेयर में नहीं आती है। एक बीकर के पानी में थोड़ा सा dettol डालकर इस एक्सपेरिमेंट को फिर से करके देखते हैं। आप देख सकते हैं बहुत थोड़ा सा dettol हमने लिया है और dettol हमने पानी में डाला और उसको मिला दिया। इस एक्सपेरिमेंट को हम फिर से करके देखते हैं। पहले साफ पानी के लिए हम देखते हैं कि वाइट लाइट जो है साफ पानी से निकली और वो वाइट ही नज़र आ रही है। अब dettol वाले पानी से देखते हैं तो इस बार हम देखते हैं कि ये जो लाइट है वो वाइट नहीं है, उसमें कुछ reddish कलर मिला हुआ है। तो इसी तरह से जब शाम के समय और सुबह के समय मौसम की डेंसिटी थोड़ी सी बढ़ती है, वो ऑप्टिकली कंपैरेटिवली ज़्यादा डेंसर हो जाता है, इस वजह से उस लाइट में स्कैटरिंग हो जाती है और सिर्फ लाल लाइट ही हम तक पहुंच पाती है, तो हमें वो sunlight रेड नज़र आती है। फिर से देखते हैं वाइट और यहाँ देखते हैं reddish. तो ये है sunlight के रेड नज़र आने का कारण। इसमें यहाँ पर ये ध्यान देना है कि हम dettol सिर्फ इतना मिलाएं कि लाइट उसमें से आर पार हो पाए। अगर हम ज़्यादा dettol मिलाएंगे तो लाइट ही आर पार नहीं हो पाएगी। तो यहाँ पर वो वाइट लाइट जो है वो साफ़ पानी में वाइट नज़र आती है और dettol वाले पानी में वो रेड नज़र आती है। यही एक्सपेरिमेंट हम सोडियम थायोसल्फेट और सल्फ्यूरिक एसिड से भी कर सकते हैं, लेकिन आमतौर पर वो इजीली अवेलेबल नहीं होता, तो हम घर पे dettol अवेलेबल होता है उससे ही एक्सपेरिमेंट करके इसको चेक कर सकते हैं। इस सब का कारण है स्कैटरिंग ऑफ लाइट।